मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। हमारे लिए आज की तलावत मुक़द्दस मरकुस की इंजील, उसका चार बाब इक्कीस से पच्चीस आयात तक। और उसने उनसे कहा, क्या चिराग इसलिए लाया जाता है कि पैमाने या पलंग के नीचे रखा जाए? क्या इसलिए नहीं कि चिरागदान पर रखा जाए? क्योंकि कोई बात पोशीदा नहीं जो ज़ाहिर ना की जाएगी और ना ही पोशीदा की गई। मगर उसने इसलिए ज़ाहिर हो जाए कि जिसके सुनने की कान हो वो सुन ले। फिर उसने उनसे कहा कि गौर करो जो सुनते हो। जिस पैमाना से तुम नापते हो इसी से तुम्हारे लिए नापा जाएगा और तुम्हें ज़्यादा दिया जाएगा। जिसके पास है उसे दिया जाएगा और जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो।
खुदावंद का शुक्र हो।
बाप और बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम में आमीन। मसीह यसू में मेरे अजीज़ बहन और भाइयों और प्यारे बच्चों, आप सबको कराची पाकिस्तान से shoukat Bhatti का सलाम पहुँचे। मेरे अजीज़ों, आज की तलावत बोने वाले की तमसील का तसलसल है। यीशु मसीह चाहता है कि लोग और उसके शागिर्द इलाही सच्चाई को पूरे तौर पर जान ले, समझ ले। बुनियादी तौर पर खुदा यीशु मसीह कह रहा है कि अगर मुझसे कुछ सीखना चाहते हो तो मेरी पैरवी करो, अच्छी और ज़रख़ीज़ ज़मीन बनो। जब यीशु मसीह ने चिराग की बात की तो वो चाहता है कि आपकी रोशनी चमके। मेरे अज़ीज़ो, ज़माना कदीम में चिराग आम तौर पर मट्टी से बनाया जाता था, जिसकी शक्ल एक खौल की तरह होती थी और उस जगह जहाँ बत्ती रखी जाती थी पिचके हुए होंठों की मानत होती थी। बनी इसराइल के इलाके में चिराग में जैतून का तेल ईंधन के तौर पर जलता था और इतना तेल भरा जाता था कि तकरीबन पाँच घंटे जलता रहे। यीशु मसीह ने दस कंवारियों की तमसील में पाँच बेवकूफ़ में बताया कि उन्होंने अपने चिराग रोशन करने के लिए मुनासिब मनसूबाबंदी ना की, यूँ वो ज़ियाफ़त में शरीक ना हो सकी। मेरे अज़ीज़ो, चिराग इबादतगाह का लाजमी हिस्सा थे और आज भी हैं, जो खुदा के कमाल और मुस्तकिल रहनुमाई की अलामत समझा जाता है।
खुदावंद ने दाऊद बादशाह और उसके घराने को भी अब्दी बरकत देने का इस्तारा एक चिराग को ही रखा। खुदा ने दाऊद से कहा कि वो उसे और उसके घराने को हमेशा एक चमकता चिराग देगा, जो बिलाखिर मसीह यसू के पैदाइश पर इख्तिताम पजीर हुआ। और मुकाशफ़ा की किताब हमें बताती है कि आने वाली बादशाही को चिरागों की ज़रूरत नहीं, क्योंकि खुदा का जलाल उसे रोशनी देता है और बर्रा उसका चिराग है। मज़ामीर में लिखा है कि खुदा का कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। चिराग की तमसील हमें बताती है कि हमारा फ़र्ज़ है कि हम यसू मसीह को हासिल करें, उस पर ईमान लाएं और ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना खुदा के कलाम को, क्योंकि वही रोशनी है, वही रहनुमा है और वही हमें तारीकी से बचाता है। बाइबल मुक़द्दस हमें बताती है कि खुदा यीशु ही नूर है। मेरे अज़ीज़ों, आज से चंद साल पहले मैं अपने दो दोस्तों के हमरा किसी होटल में गया, जहां दीवार पर लगी एक तख्ती पर फ़ारसी ज़ुबान में लिखा था कि वो नूर लेकर इस दुनिया में आया। चूँकि मेरा एक दोस्त फ़ारसी जानता था, उसने पढ़ा और फिर हंस दिया और जवाबन हम भी हंस दिए। इतने में एक शख्स हमारे पास आ खड़ा हुआ और हमसे पूछा कि झगड़ा क्या है। हमने कहा, झगड़ा? भाई साहब, हम बड़ी मुद्दत के बाद इत्तफाकन मिले हैं और होटल में चाय पीने आ गए हैं और खुशी में हंस रहे हैं। उसने दीवार पर लगी तख्ती की तरफ इशारा किया और कहा, नहीं, मैं इस तख्ती की बाबत बात कर रहा हूँ, इसका मतलब क्या है? मैंने कहा, सर, ये तख्ती आपने लगाई है, आप बेहतर जानते हैं। वैसे आप बताएं, आप हैं कौन? उसने कहा, मैं यहाँ काम करता हूँ। उसके रख रखाव और शख्सियत को देखते हुए मैंने कहा, मैं समझ गया, आप ही इस होटल के मालिक हैं। ये होटल आपका है, आप हमारे साथ बैठ जाएं और हमें बताएं। उसने कहा कि मैं बहाई मज़हब से ताल्लुक़ रखता हूँ और बहाई ही वो शख्स है जो दुनिया में नूर लेकर आया और बहाई ही ने अंधेरा दूर किया, दुनिया को तालीम दी, रोशनी दी।
मैंने कहा, सर, हमें दूसरे मज़ाहब का तो पता नहीं, ना ही हमने तालीम हासिल की है, लेकिन हम अपने अकीदा और बाइबल मुक़द्दस की रोशनी में ही बता सकते हैं कि हमारे नज़दीक नूर क्या है, रोशनी क्या है। बाइबल मुक़द्दस हमें बताती है कि खुदा ने इब्तिदा में रोशनी को बनाया और ये रोशनी किसी सूरज, चाँद, सितारे की मोहताज ना थी, क्योंकि सूरज और चाँद, सितारे खुदा ने तीसरे दिन खल्क किए। और मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील के इब्तिदा में ही लिखा है कि इब्तिदा में कलमा था और कलमा खुदा के साथ था, और ये कलमा ही नूर है जो यीशु मसीह की सूरत इस दुनिया में आया। उसने ये नहीं कहा कि मैं नूर लेकर आया हूँ, बल्कि दावा किया कि दुनिया का नूर मैं हूँ। और बाइबल मुक़द्दस गवाही देती है कि वो आफ़ताब सदाक़त है। साइंस ये बताती है कि कायनात, ये सूरज, चाँद, सितारे एक ऐसे नूर की बदौलत कायम व दायम है जो पूरी कायनात में फैला हुआ है, और अगर वो नूर ख़त्म हो जाए तो कायनात के ता, तमाम सितारे आपस में टकरा कर तबाह व बर्बाद हो जाएँगे। और बाइबल मुक़द्दस हमें ये भी बताती है कि कलमा ही से, यीशु मसीह से ही सब कुछ पैदा हुआ। एक भी चीज़ जो पैदा हुई उसके बगैर पैदा ना हुई। और खुदा यीशु मसीह की क्या ही मोहब्बत है, उसकी मोहब्बत का अंदाज़ा इस बात से लगाएँ कि उसने हमसे कहा कि तुम दुनिया के नूर हो। उसने अपना लक़ब हमें दे दिया। मेरे अज़ीज़ों, जिस तरह नूर के बगैर ये दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी, उसी तरह अगर हम मसीही ना रहे तो ये दुनिया अंधेरी हो जाएगी। आज की तलावत में यीशु मसीह हमें ये बावर कराना चाहते हैं कि कलाम को सुनना, उसे सुनकर अपनी ज़िंदगी में अपनाना और फिर उसे दूसरों तक पहुंचाना हम सब की ज़िम्मेदारी है। पलंग नींद, गफलत, सुस्ती और काहली की अलामत भी है। इसलिए खुदा के नूर को दुनिया में फैलाएँ। चिराग में जलने वाली बत्ती ज़िंदगी है जो धीरे धीरे जलकर छोटी होती जाती है, लेकिन तेल रूहुल कुद्दस की अलामत है जो आपको रोशन रखेगा। मेरे अज़ीज़ों, ये सच है कि एक चिराग की रोशनी दुनिया की तारीकी दूर नहीं कर सकती, लेकिन ये भी सच है कि दुनिया के तमाम अंधेरे चिराग की इस छोटी सी लौ को बुझा नहीं सकते। इसलिए आपके पास जो भी रोशनी है, जितनी भी रोशनी है, उसे दुनिया में आम करें, आम करें, क्योंकि यीशु मसीह हमारे साथ है। खुदा हम सबको बरकत दे। आमीन।